नमस्कार न्यूस वर्ल्ड इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल राजस्थान में गहलो सरकार के चाल साल पूरे होने पर अगले साल के विधान समा चुनाओ के लिए बीजेपी ने खाखात याग कर लिया है और अविवार को जुनू में आयोजित परदेश विजेपी की कारे समीती की बैठत में परस्ताव पास कर कई एहम फैसले भी लिये गए हैं राजिस्थान विजेपी सभी दोसु विधान सभाद छेत्रों में ही एक दिसंबर से रथ यात्रा के साथ जन आक्रोश रैलिया शुरू करेगी और गहलोत सरकार के खिलाफ आदोलन की शुरूवात 26 नुमंबर से होगी और जिसका आगाज राजधानी जैपूर में किया गया जाएगा आपको बता दे कि जुनू में ही आयोजीत परदेश विजेपी कायोसमीती की बैठक में परदेश संगर्ठन महामंतरी चंद्र शेकर दे यात्राओं का परूप रखा है और सभी यात्राओं का रोड मैप बनाने का भी जिम्मा दे दिया गया है आपको बता दे कि यात्रा के दुरान अलग-अलग स्थानों पर कम से कम आठ से दस चोपाल और वेलकम पॉइंट बनाए जाएंगे और हर एक विधान सभा में सो से ज़्यादा चोपाल बनाए जाएंगे आपको ये भी बता दे कि 27 नमबर को सभी जिलो में बीजेपी नेता प्रेस कॉंफरेंस कर कॉंग्रेस सरकार के खिलाब हला बोल करेंगे और 25-30 नमबर तक शोशल मीडिया पर अभियान चलाया जाएगा वही 29 नमबर को जैपूर में परदेश सत्रिये रथियात्रा की लॉंचिंग की जाएगी जिसके बाद 30 नमबर को जिलो में और 1 दिसंबर को सभी 200 विधान सभा छेत्र में रथियात्राय निकलनी जो है वह शुरू हो जाएगी और इसके अलावा 17 दिसंबर को राजिस्थान में बिजेपी काला दिवस मनाएगी और ग्राम पंचायब स्तर पर 1 से 10 सितंबर तक ग्राम चोपाले लगाई जाएगी जानकारी के अनुसार बिजेपी 20 दिसंबर तक जनाक्रोश रैली निकालेगी कॉंग्रेस नेतर राहूल गांगी 22 नमंबर को गुजरात आएंगे और इसके साथ ही महापर पार्टी के लिए चुनाओ परचार भी करेंगे जहां 12 नमंबर को मदान हुए थे और हिमाचल चुनाओ में पार्टी कारेकरताओं की भी मांग थी के राहूल गांदे राजे में चुनाओ परचार के लिए पहुचते लेकिन इस दोरान भी उन्होंने अपने पदियात्रा जारी रखा हिमाचल में चुनाओ खतम होने के साथ ही कॉंगरस गुजरात पर फोकस कर रही है और बीजेपी के वरिष्ट निता रवीशंकर परसाद ने राहूल पर हार के डर से चुनाओ परचार से दूर रहने और जिम्मेदारी नहीं लेने का आरोप लगाया था मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक शिमला में एक रैली को संबोधित करते हुए रवीशंकर परसाद ने पूछा था कि राहूल गांधी कहां है कहां गायब है और ये यात्रा है लेकिन हिमाचल के साथ ऐसी उदास सीनता क्यों माना जा रहा है कि इनी सवालों की मजह से पार्टी लीडर्शिप ने राहूल गांधी को गुजरात में परचार के लिए जाने का आगरह किया है और अगले कुछ हपतों में ही पार्टी के परमुकर नेताओ द्वारा चुनावी राज्यों में कई परचार रैलिया शेडू लेकिन उनके रैलिया कहां होंगी ये अभी साफ नहीं उद्धेपुर एहम्दाबाद रेलवे लाइन पर बने पुल पर शनिवार देर रात अग्यात लोगों ने ब्लास्ट कर दिया इससे पटरियों पर ही क्रेक आ गया है और मौके पर बारूद भी मिला है आपको बता दे कि बदमाशों की साजिश पुल को उडाने और रेलवे ट्रेक को बरबाद करने की थी और धमाके में चार घंटे पहने ही इस ट्रेक से ट्रेन गुजरी थी और धटना के बाद ही अंदाबाद से उदेपुर आ रही ट्रेन को दुंगरुपुर में रोक दिय और प्रधार मंतरी नरेंद्र मोदी ने 31 अक्तूबर को ही इस लाइन का लोकारपन किया था और उधर रेल मंतरी अश्वनी वैशनव ने कहा है कि मौके पर ATS, NIA और इसके साथ ही रेल पुलिस जाज कर रही है और दोशियों को बक्षा नहीं जाएगा पुल बनाने का काम तीजी से चल रहा है और तीन चार घंटे में ट्रेनों की आवाजाही सुचारू हो जाएगी और जिला कलेक्टर चाराचंद मीडा ने कहा है कि डेटोनेटर से पुल को उड़ाने की साजिस सामने आई है और उधरपुर SP विकार सन्मा ने कहा है कि शुर और फॉरेंसिक टीम ने घटना स्थल पहुचकर सबूत जुटाने हैं और घटना स्थल पर ही राज्यस्थान पुलिस की एंटी टेरिस्ट स्कॉाइड भी पहुच गई है और घटना उधरपुर से करीब 35 किलोमीटर दूर सलूंबर मार्ग पर केवडे की नाल में ओढ़ा कई जगह से तूट चुकी है और इसके साथ ही फुल पर लाइन से ही नट बोल्ड भी गाय बताय जा रही है और ट्रैक पर लोही की पतली चादर भी उख्री हुई मिली है और यह हालत देखकर ग्रामीडों ने तुरंध हाथ से की सुचना रेलवे अधिकारी को दी और इसक पाती तो कई लोगों की जान खत्रे में पड़ सकती है और इस खास मोके पर कॉंग्रस अधियाक्ष बलिका अर्जुन खड़ंगे और सोनिया गांधी ने उन्हें शर्धांजनी अर्पित की है दोनों नेता नहरू के इस माधी स्वल पर शांती वन पहुचे और उन्हें प इस मोके की तस्वीरे सांझा करते हुए लिखा है कि भारत के विकास में पंडित ज्वाहरलाल नहरू जी के योगदान के लिए राश्ट उनका स्मर्नट कर रहा है और इसके अलाबा पाटी की और से पंडित नहरू का एक वीडियो भीट वीट किया गया है और इस पर लिख है कि बच्चों के चाचा नहरू प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भी पंडित नहरू को शर्धान जली अर्पित की है उन्होंने एक ट्वीट में लिखा है हमारे पुर्व प्रधान मंतरी पंडित ज्वाहलाल नहरू जी की जहन्ती पर कोटी-कोटी नमन हम राश्ट के यही करोडों करोड जनता है पंडित नहरू के इन्ही लोकतांत्रिक प्रगती शीर और धर्म निर्पेक्ष मुल्यों को दिन में लेकर चल रहा हूं हिंद के ज्वाहर के भारत माता की रक्षा के लिए मुख्यमंदरी योगी आदेतनात गोरकपुर में अपने दो दिवस्य दोरे पर है और जहां उन्होंने सुभा गोरकपुर मंदिर परिसर में ही जनता दर्शन के दोरान लोकों की फर्यादे सुनी है और संबदित अधिकालियों को मामले का जल्द से जल्द निस्तारण करने का भी दिशा निर्देश दिया है तो गोरकपुर से आपको खबर बता रहे हैं जहां पर सीम योगी ने दो दिवस्य दोरे पर ही लोगों की फर्यादे सुनी हैं और इसके साथ ही लोगों से बात्चित भी ही है भाई संख्या में लोग वहाँ पर मौजूद रहे हैं जो अपने अपनी फर्याद लेकर सीम योगी आदितिनाद के पास पहुचे मुझफर नगर की खतोली विधान सभा सीट पर राजनीती चुनावी सरगर्मिया जो है वो तेज हो चुकी है वहीं आज खतोली विधान सभा छेतर के अंतरगत आने वाले पीपल हेरी गाओं में रास्टे लोग दल परमुक और राज्य सभा सांसर जयन चौधरी ने जन सभा कर सत्ता रून पार्टी पर जम कर हमला बोला है उन्होंने कहा है कि मुझफर नगर और शामली की जनता ने 2022 के विधान सभा चुनाओं में कोई कसर तो नहीं छोड़ी थी लेकिन हम खतोली विधान सभा के सीट हम चूक गए थे और उसे दूबारा जीतने का मौका मिला है उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी के कारिकरता और रालोद के कारिकरता एक मुफ्त होकर महनत करेंगे और इसके साथ ही एक और विधायक की गिंती हमारे खाते में होगी रालोद परमुख जेंद चौधरी ने मुख्यमंतरी योगी आदितनाद के गर्मी निकाल देने वाले बयान पर तंज कस्ते हुए कहा कि आज लोग एक नए अधियायक के साथ आगे वढ़ना चाहते हैं उन्होंने कहा कि जब मुख्मंत्री योगी आदितनाद चुनाव के दौरान मुझचफर नगर आए थे तब वो ऐसे भाशा बोल रहे गए जिसका परिणाम आज आपके सामने है उन्होंने कहा कि मैंने पूछा कि गन्ने का भाव अभी तक क्यों नहीं क्या हुआ और उन्होंने कहा कि जो किसान के मुद्धे हैं वो पिकास के मुद्धे हैं उन्हीं को लेकर हम काम करेंगे और चुनाव जीतेंगे मुझे पूरा विश्वास है कि समाजवादिये और राच्च लोकल के कारिकरता एक मुझ्ठ होके मेहनत करेंगे और एक और विधाय की गिंती हाला कि मुझफण अगर और शामली जिले ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी पूरी ताकती लेकिन एक सीट का खटॉली हम चूग गए थे दुबारा जीतने का मौका हमें मिल रहा है एक नए ध्याय के साथ लोग आगे बढ़ना चाहते हैं यही बात है कि गर्मी निकाल दूंगा और दंगे की यहाद दिलाना खुद मंत्री जब मुझफणा का राय थे ऐसी बासा बोलके गए थे गन्ना विकांस और चीनी उधियोग विभाग राजय मंत्री संजे सिंग गंगवार एक दिवसे दौरे पर बलरामपूर पहुँचे हुए थे और यहाँ उन्होंने बलरामपूर जिले में मौझूद चीनी मिलो के डिसलेरी में काम करने वाले मजदूर संग के एक अधिवेशन को संबोधित किया गंगा राजय सभा के द्वारस मुख्याले में मौझूद यूपीटी होटल में ही विभाग अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठा की गई और इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को चेतामने देने के लहज़े से कहा कि गंगा खिसानों को अगर कोई समस्या हुई या फिर कट तौली की शिकायत मिले तो फिर खैर नहीं होगी और गंगा किसानों के फसलों का भुपतान समय से करवाया जाए उन्होंने बजाद चीनी मेल के द्वारा किसानों को बकाय का भुक्तान ना किये जाने पर नराजगी जदाई है और जल्द से जल्द भुक्तान दिलाने के इन देश अधिकारियों और करमचारियों को दिये है इन सब के लिए जो चीनी और डिस्टरी से जुड़े हैं इनके लिए एक बर्दान डवल्जय की सरकार ने देने का काम किया ये बर्दान के रूप में है और हमको इसी सब दिशा में बिल करें उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने गन्या किसानों के हित में गन्या का भुक्तान आपके यहां जन्पत का एक अगर मिल छोड़ दे उसका भी पहले से बहुत अच्छा हुआ है बाकी हम लोग ने यहां 100% भुक्तान कर दिया है किसानों के लिए मिल शुरू होने बाली है उनको गन्या लाने में कोई परिशानी ना हो मुख्यमिंद्री योगी आदितनाथ द्वारा पूरे परदेश के विकास को लेकर तमाम तरह के परियासों और योजनाओं चिलाए जा रही है और गोरगपूर की बात करें तो जब से परिदेश में योगी सरकार मनी है तब से गोरगपूर का चौम मुख्य विकास हो रहा है राप्ती के टट पर मौझूद राजघाट में पहले दा संसकार होते थे लेकिन उसके बगल में अब गुरु गोरगपूर के महापूर सीता राम जैसवाल ने हरी जंडे दिखाकर अभी वोट को रवारा किया और बताते चले आपको कि गुरु गोरचनाथ घाट और राम घाट पर मोटर बोट और स्पीड बोट का आज से घाटन हो गया है और बड़ी संख्या में लोग उत्सुक्ता से यहां बोट का आणन्द लेने के लिए पहुचे थे और जहां लोगों की टिकट देकर बोट को में बैठाया गया है और लोगों ने ही अपनी खुशी जाहिर करते हुगे कहा कि बोट में बैठ कर हमें काफी खुशी महसूस हो रही है यह देखे राप्ति गाट का सुन्दर ही करन करना भारती जंता पाटी और हमारे मुख मंत्री जोगी जी का रिब परजक्त था और प्रेटंड की द्रिश्टी से इसको सुन्दर बनाया गया है मुख मंत्री जी का दिशा दिर्देश्ता कि राप्ति घाट पर भी वोटिक होनी चाहिए जिससे काफी प्रेटंड को बढ़ावा भी लेगा इस कार्जक्रम में नगरिंगम ने पहल की है और आज राप्ति तट पर बोटों का संचालन सुरू किया जा रहा है इस कार्जक्रम में यहां के जनता का काफी उत्सा है यूपी के पीली भी जन्बत में 3 करोड 81 लाख की लागत से ही निर्मान हो रही सडक की गुडवक्ता की हकीकत रहगीरों ने 3 सेकंड में खूल करती है लोगों ने हाथ से ही नई बनी सडक पर बने मार्ग का बजरी और कॉलतार उखार दिया है और इस मामले में वीडियो जो है वो शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है दरसल परधार मंत्रिक ग्राम सडक योजना के तहत बनाई जा रही इस सडक की लंबाई लगभग 7 किलो मिटर है और इसकी लागत 3 करोड 81 लाख है विभाग्ये एक का कहना है कि बिना धून हटाई की सडक डाल दी गई थी और ठेके दार को ब्लैक लिस्टेड करने की भी कारवाई की जा रही है अब इसका निमार में बीके टेश्यक्सिंट कर रही है और इस तड़क पर वहां पर वीडियो आयल ही है वहां पर मदलब डश्ट का इसके मट्रियल के टॉली गरी पहले से गिरा हुआ था तो उसने बिना सफाई की अच्छे से उस पर विना अच्छे सफाई के पे लेपन का कारी कर दिया इसलिए उत्वा था वहां पर मतलब सर्पे सुखाड रही थी जिसको तुरूंत हम लोग भ्यान में लेते भी आज ही कि मैं सुखाड जाके वहां पे कारी को तुरूंत खड़वा जितना पॉर्सन खड़ापता उसको भुड़ा के सही कराया जा रहा है दुबारा से ठेकदार यह अपने लागत्तिरस का कोई बुखता नहीं किया जब तक कारी पुरा संट्रू सपाइन हो जाएंगे हम लोग जिसकरी से आपको बतावें यूद्धा पुदे फरकार लगाता दावे करते बादे करते दच्चा मुझ खड़ेंगे तो यह तो खलके या तो हैं और तो उनमें गज्जे हैं और अगर तो खलक बन भी रहे हैं तो बोटाले प्रस्टेटार दिमक्ड़ लगातार लगतार यह तो मामला एक पूर बभवनता पूर चांड़ा शात्रवधी यूर का यह मामला है इस शलक का जो निर्मान को किया है वो बिचे करिस्टन कंप्वी ने ने जो है जिसके लागत झुद इसमें लागत जो आई ने शुदार ने पुरी श्रल्ण का घूज़ा था उसने बा तो बताए लिए जा रहा है कि जो है बनके तयार होगे करी 11 km का यह साथ किलमेटर यह बनके तयार हो चुका है तो बताए लिए जार को चुका है बनके तयार होगे और तीर करोड प्रस्ता चार्टी ब्रेट करती नजर आ रही है बिल्ग पराज़ इसना फिर्णी की मामला पूरे तोर पे साफ तोर पे नजर भी आ रहा है बहुत बहुत शुक्ति आम ऐसा जुनने के लिए प्रिजानकारी सांथा पने के लिए हातरस सराफा वेपारी की दुकान से चोरी का खुलासा ना होने पर वेपारियों ने विरोध परदर्शन जताते हुए बाजार बंद कर दिया है आपको बता दें कि तीन दिन पहले चोरो नहीं सुनार के दुकान के ताले तोड़ कर लाखो का सोना और चांदी चोरी किये थे और मही पुलिस ने चोरी की वारदात को लेकर अभी तक किसी को गिरफतार भी नहीं कर पाई आपको बता दें हातरस से मामला सामने आया है जहां पर पुलिस अभी तक आरोपी को गिरफतार नहीं कर पाई है आत्रोशित वैपारियों ने दुकान बंद कर तालो लाखा दिया है इसा मामला सामने आ रहा है हातरस से आपको बता दें कि हातरस सराफा वैपारियों ने विरोध परदर्शन जताते हुए बाजार बंद कर दिया और आपको ये भी बता दें कि दिन दिन पहले चोरों ने सुनार की दुकान में ताले तोड़ कर लाखों का सोना और चांदी चोरी किया था और जिसके बाद पुलिस ने चोरी को लेकर अभी तक किसी आरोपी को गिरफतार नहीं किया है कोई भी इसमें अभी तक गिरफतारी नहीं हो पाई है जिसके बाद जो लोग है वहाँ पर मौझूद वो लगातार दुकानों में ताला बंद कर विरोध परदेशन जता रहे हैं और लगातार मांग कर रहे हैं कि चोर को गिरफतार किया जाए और इसी खबर पर हातरस से संबाद आता देपेश ठाकुर हमारिसा जुड़ चुके है देपेश जिस तरह से मामला सामने आया है चोर को भी तक गिरफतार नहीं किया गया है वहीं जो आसपास के लोग हैं वो काफी आप्रोशित में ज़र आ रहे हैं जी सुमान मैं आपको बता दो कि जब पूरा मामला आया वो सादावाद बतावन खेत्र का है जो कि यहां तीन मिन पहले इस तरापा गया पारी के दुपान से ताला तोर कर चुरी की वतना को अंजाम दिया गया था उसी के चलते ब्यापारियों ने आज पूरे बजार कच्बे को बंद की आया और उसके खिलाफ पुलिस प्रतातन के खिलाफ नारेवाजी दी किये तुमान जी जी जिस तरह से बताया जा रहा है कि चोरी हुई है अभी तक कि चोरी कोई होपाई है? कुछ बताचल पाया इसका? जी जो ब्यापारियों ने चोरी की घचना लिखाई है उसमें तरी तिंग से पाद राफ रुगर के जीट की चर्चाय की गई है लेकिन अभी तक फुलिस ने इसको लेकर कोई भी खुलाता नहीं किया है और खुलाते को लेकर तराफा और ब्यापारी बहुत ही आक्तरों से द पुलिस प्रशासर ने कोई समझाईश की कोशिश की है तीन दिन पहले चोरी इवटना हुई थी तीन दिन में पुलिस प्रशासर अभी तक कोई दी कारवाई नहीं कर पाया था उसकी के जबते ब्यापारी जो आक्तरों से थे और उसी को लेकर उनों से आज पूरे बजार क को बंद किया है और प्रशासर नारेवाजी की अभी तक फुलिस में कोई भी आस्वासर जो ब्यापारी उनकों नहीं किया है जी दिपेश बहुत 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 शुक्री हम ऐसे जुड़ने के लिए पूरी जानकारी सांचा करने के लिए देवरिया के ककवल में एक यूपती को ग्राम परधान सहीत उनके लड़के दमाद और ग्राम परधान के कुछ गुर्गे नहीं यूपती का अप्रहन करने की कोशिश की आरोप है आपको बता दे कि 11 नवंबर को यूपती ककवल चुराहे पर बने अपनी मकान पर ही बैठी तक गाओं के ही ग्राम परधान सहीत ग्राम परधान के लड़के ग्राम परधान के दमाद और अन्य लोग लड़की को जबरन खीच कर गारी में बठाने लगे और लड़की ने बिरोध किया तो लड़की के साथ शुर्चान भी करने लगे और जब लड़की ने सोर मचाया तो फिर शोर मचाने के बाद ही अगल बगल के लोग वहाँ पर जुट गए और उसके बाद भी दबंगों ने लड़की को बुरी तरीके से पीता है और लड़की के मा को, लड़की के भाई को, लड़की के पीता को पीट-पीट कर जखनी भी कर दिया है बीडे कटी होने के कारण ग्राम परधान और उनके गुर्गे लड़की का प्रहण करने में सफल रहे और भाग खड़े हुए और इस विशे में गोगी बाजार पुलिस ने प्राथी के तहरीर पर ही मुकदमा दर्ज कर लिया है और यूती का साफ तोर पर कहना है कि आए दिन हमारे साथ ग्राम प्रधान और ग्राम प्रधान के लड़के और ग्राम प्रधान के दामाद छीटा करशी और छेड़ खानी करते रहते हैं ख़बर मतुरा से हैं मतुरा में पुलिस बदमाशों के बीच मुटभेड हो गई और जिसमें दो बदमाशों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और साथ ही आपको बता दे कि मुटवेड में एक बदमाश के पैर में गोल ही लगी है जिससे बदमाश खायल हो गया और पुलिस ने खायल बदमाश को अस्पतार में भरती कर राया है पुलिस को बदमाशों के पास से मोटर साइकल और अवे तमन्चा भी बरामत हुआ है तो आपको बता दे मतुरा से खबर है जहां पर पुलिस और बदमाशों के बीच मुटवेड बताई जा रही है और बताया जा रहा है कि बदमाश और पुलिस के बीच मुटवेड हुई और दो बदमाश उसमें घायल भी बताई जा रहे है तो मतुरा से खबर है जहां पर तो बदमाश्यों को फिलहाल गिरफतार भी कर लिया गया है आज कोसी कला थाने की पुलिस को ये सूचना मिली थी कि फ्रिच लूट से संबंदे दो अभी गुपाल बार्ग सर्विस रोट से हो करके किसी अन्यवारदात की फिराक में गुजदने वाले हैं इस पर पुलिस के टीम के द्वारा वहां पर चेकिंग लगाई गए पुलिस को एक मुर्साइगिल पर दो व्यक्ति आते हुए दिखाई दिये उनको पुलिस टीम के द्वारा रुखने का आदा गया तो उनके द्वारा पुलिस पर फायर किया गए और इसी खबर से खबर पर हमारे साथ मतुरा से समवादता पिंटू जुट चुके हैं पिंटू जिस तरह से मामला सामने आया है पुलीस और बदमाशों के बीच मुठभेड हुई है पूरी अपडेट बताएए पिंटू मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है जिस तरह से बताया जा रहा है पुलिस और बंदमाशों के बीच मुढ़ेड हुई है इसमें कितने बंदमाश गयार बताया रहे है पिंटू पिंटू इजन परादी लोटो रहे हैं यह एक परात अबेसे लोने दिनंक पासपूर पहले रहे हैं वहां प्रूट की ती मत्रा में और लूट की घट्रा पुलिट मतमाश गराया था इसमें यह जो चाहिए अज प्राद रहे है ने परिश्टन सांगता मिलिया और जो इसने बरामत किये जे पिंडू बहुत शुक्रिया मारे साथ जुनने के लिए पुरी जानकारिसान से करने के लिए इटावा में जैपूर से नेपाल जा रहे टेरियरिस्ट बस में ही भीषन आग लगई और वहीं यात्रियों ने बस से कूद कर अपनी जान बचाई है कि इटावा से खबर है जहां पर यात्रियों ने बस से कूद कर अपनी जान बचाई है बताय जा रहा है कि बस में अचानक आग लगई और जिसके बाद यात्रियों को हड़ड़ी में ही अपनी जान बचानी पड़ी है और वहां पे हड़कंप मच गया आग लगई कि सूचना जैसे ही देखी और इसके बाद ये स्थाने लोग भी मौके पर पहुंचे आपको बता दे कि इटावा में जैपूर से नेपाल जा रही थी ये बस और बस जो है भी और इसी खबर पर हिटावा से संबाद आता रोहित सिंग चोहान हमारे साथ जुड़ चुके है रोहित सिंग जैसे जानकारे सामने आ रही है कि बस में अचानक आग लग गई और यात्रियों ने अपनी जान बह मुश्किल बचाई लिकुल आपको बता दूँ ठाना उस्रा कि बच्टे अचिया जएक रख्याक को बच्को ये मेल कमुछ पर पॉच्टना के लाइन पोलिस इस सामा की है और बस को जो है रंकल करनी होना गोला कर उसके आपको सांग कर दिया जी जे रोहित और इस्थानिय लोग वहां पर पहुच पाये थे आसपास का एरिया जद्धा जो लोग मदद कर पाए बिल्कुल इस्थानिय लोगों की कोई किसी तरी के से मदद नी मिल पाई चुकि आगर लखनों एक्सप्रेस में कि आपकोई जाओ नहीं है और जो है वहां पर हाइवे पर यह जटना लटेक हुई है और पुलिस के दुवारा यह जो ना आज पर काभू पाया गया और याद्क्रियों ने जो है किसी तरीचे से अपनी जान को फुरचित किया अपने अपने आप जारी है अब देखते रहें न्यूज वर्ल्ड इंडिया